हेलो दोस्तों आप सब का फिल से स्वागत है एक नहीं वीडियो पर तो दोस्त करता है हाई कि अृmission की नहीं पर तोस्त वीडिया भीर बहुत चगाव से लोग आते हैं प्राथना करने इस वर का पास और यह जैसा कि रेत लगा हुआ है यहां लोग आते हैं अब निल डाउन करके मतलब अपने गुटनों को बल पे आके वो प्राथना करते हैं और अपना जो मन के मनुकमनाई है उसे के लिए प्राथना करते है कि अ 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 दूसरा तरह है मैं इस तरह अपको जा के दिखाएंगे कि जैसा यह बहुत बड़ा एरिया जैसा मैंने कहां ओ चर्स देखा दे रहा है ओ भी एक चर्स है और आगे के तरब ओ देख रहा है बहुत दूर पर ओ भी चर्स है और यह साइड पे जो जीजस देखा दे रहा है बहुत दूर पर है वहाँ भी मतरब इसकी पीछे तरब भी एक चर्स है, इसा बहुत सारा चर्स आसपास पर है, बहुत बड़ा एरिया, मैंने सोचा भी नहीं था, और कलपना भी नहीं किया था, कि यहां कभी आएंगे, तो दोस्तों, मैं बहुत थैंक्फुल हूँ, कि यह क्वाइस मेरा मतलब सक्सेस हुआ, दोस्तो अगर कोई भी यहां आना चाते है, तो आप सिक आ सकते हैं, यहां, जैसे कि दोस्तों, आप देख रहे हैं, यह कंपाउंड कितना बड़ा है, वहां भी चर्स है, वो कितना भी वाइट दिखा दे रहा है, दूर दूर पर, वो सब चर्स हैं, बहुत बड़ा एक एरिया है, यह एक होली फिल्ग्रमेट स्प्लेश है, बहुत जगाओं से लोग आते हैं, यहां, दोस्तों, अगर आप आना चाते हैं, यहां, तो बेलंकनी, जो एक छोटे से टाउन है, दिस्टिक नगाप अटनम, तामिलनाडू स्टिट पे, साउथ पे है, जैसा की मैंने सोचे भी नहीं थे, कि इतना भीड होगा, इतना बड़ा कंपाउंड और इतना सारा चर्स होगा, इतना सोचे भी नहीं थे, और यह चर्स का जो सामने ये दुसरा वाला चर्स है, मास हो रहा है और उपर के तरह जो सिड़ी लगा हुआ है उपर में भी मास हो रहा है दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए है तो लाइक और सब्सक्राइब और सपोर्ट जरू कीजिएगा ताकि अब कलिए देसरा वीडियो लास अपूर और अपना दोस्तों से जरू सेर कीजिएगा तिल देम थेंक्यों टेक्यार और बाबाए